हेलो वे सुड़न्स तो आज के सुड़े हम सीखने आला है स्चेटिक का चैप्टर नूमबर वन जिसका नाम है संक्लन एना तैना उप्योगो इंट्रग्रेशन एंड इट्स एप्लिकेशन आज के आज में इस चैप्टर के सारो सम्स कम्पीट कर सिखाने आला तो में लेन आला कुष्ण में 56 आप चैकाट कीजीगा अपने टेक्सबूक में 56 चैके को आफिटुक में लेने संस के सारे संस करां तो कि इसके बाद में सब्सक्राइं नेक्स आप के तो फर्स्ट अपर दीकहां घ्राइज को दिखा लिगें यहां पर यह लिखा summation यहां पर लिखा 6 और यह 0 है यहां पर underwood में x है और underwood में first underwood में 6-x और second में दिया है underwood में x देखिए और यहां चुका लिखिए आज में 1 second आपको x में करना है वाला हूँ सारे type की जितने इस chapter में exam में पूर्शिया देऊं सारे यहां पर आपको x is equal to value assume करना है तो यहां कि कौनसी value assume करने देगी इस type के संच में जहां आपको दो टाइप कर दिख नहीं यहां single x है यह x दिया गया है 6 दिया गया है तो यह वाला आपको assume करना है x is equal to 6-x आप क्या करना है इस equation में आपको x is equal to 6-x की value रख देना जहां पर x होगा वहां पर क्या बन जाएगा 6-x तो दीकिया solution करेंगे तो जहां x है वहां हो जाएगा 6-x अपके अंडरूट में था यह अपकों में second अंडरूट six minus अब यह x है उसके ज़र क्या आएगा six minus x वहां six लिखना है लेकिन बाहर minus होने को जैसे यह minus क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा अपके जाएगा यहां पर कोई चैन्ज नहीं होगा सव्पाुशन मिल जाए यहां पर नया एक्वेशन भिदीजिया नहां पर जो हमने new वाला find out किया जो value change कर दे वो वाला equation लिख दीजिए plus में लिखेगा बीच में middle sign अब यहाँ पर क्या होगा कि हम यहाँ पर LCM का use करेंगे तो अपन में LCM दिख रहा तो एकोल दिख रहा है दोनों क्या है एकोल है अब अब उसका solve करना है संक्लन अब उसका क्या करेंगे संक्लन करेंगे dx solve करेंगे अब तो only one होता है तो आपको पता है x only one का क्या आजाता solution x आजाता है यह होगा हमारा संक्लन पर यहाँ पर संक्लन खतर नहीं हुआ है आगे आपको value पूटन करने के लिए बुला गया क्या बुला गया 6 और 0 तो यहाँ पर x यह एक बाद 6 रखना है पर एक बाद 0 रखना रहेगा तो क्या हो जाएगा x की value क्या बाद 6 होगा तो 6 हो जाएगा बिच में इन दोनों का solve करने के बिच में क्या होता अल्वेस माइनस रहेता है अब x की value क्या रखना है तो 0 रखना है तो solve होगे क्या आएगा आएगा 6 आएगा यहाँ देखिएगा यह आई प्लस आए एक्वेशन का तो यहाँ पर आप समझ रहे होंगे कितना हो जाएगा 2i बन जाएगा तो इसका जो 2 है यह इसके अप्वान में आजाएगा लास्ट में और अप्वान करने का final answer हो जाएगा कितना हो गया 3 हो गया यह हो गया complete sum solve ओकी step से solve करना है shortcut में बता तो क्या रहेगा जो भी हमारा a और b दियागा उन दोनों के इसका बोल सम्स पूछे गए तो फर्स्सम में आजड़ कर लेता हूँ जो लिखा गया कुछ इस तरह से यहां का में D solve करने जा रहा हूँ लिखा गया summation 3x-5 और second equation भी दिया गया 2x square plus 3 ओके सब आप चेक आउट कीजेगा आपने टैक्स बुक में अब इसका solution कैसे करना यहां पर बड़ सिंपल सा पहले दोनों को क्या करना है आपस में multiplication करगे open कर देना bracket तो open simple है 3x का पहले हम into करेंगे 2x का 3 से करेंगे यहां 2x का 2 दिया गया है sums में तो 3x का 2x के square से multiplication करेंगे तो 6 और x की 1 और x की 2 तो क्या हो जागा x की 3 बन जाएगा अब क्या करना माइनस 5 का into करेंगे तो माइनस 5 का 2 से करेंगे 10 और x square से आजाएगा अब क्या करना है अब 3x का किसे into करेंगे 3 से करेंगे प्लस का प्लस 9x आएगा, माइनस 5 का प्लस 3 से करेंगे, माइनस 50, यह हमने क्या कर दिया, अब ओपन कर दिया, ब्रैकेट को, सिंगल कर दिया, अब बस इंट्रेशन सोल करेंगे, इंट्रेशन का रूर्स बड़ा सिंपल है, जो भी x का पावर आएगा, उसमें एक इंक्रीस कर देना, 3 है, तो क्या हो जाएगा, 4, आपन में वही पावर आजाएगा, यहाँ पर 10x की 2 है, तो क्या हो जाएगा, 3, आपन में 3 हो जाएगा, 7, यहाँ पर x की 1 पावर है, तो कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, आपन में 2, minus 15, यहाँ एक्स नहीं है, तो एक x आजाएगा, यहाँ पर एक X involved कर दिया जाएगा इसे क्लोज करके क्या लिखा जाता है C लिखा जाता function क्योंकि आगे value रखना नहीं ए और B इसकी तरह को value उमें रखना नहीं है बाया ना, defined integration नहीं है, near संक्लन नहीं पूछा गया है only संक्लन करना तो संक्लन कर चुगे है बड़ कुछ common कट हो रहा है, common निकाले है 6 और 4 में common 2 का जाएगा, 3 टाइम जाएगा, यहाँ पर 2 टाइम यहाँ पर कुछ common नहीं है, तो same to same return down कर लीजिएगा यहाँ पर भी कोई common जाने के chances नहीं है, same to same यह हो गया हमारा sums complete, यह हो गया solution इसका complete next एक और sums देखिएगा, मैं बहुत सारे sums लोगा होगा आज के इस वीडियो में second वाला पुछा गया है, 2x upon mean 2x minus 3 देखिए, यह sums भी कैसा solve होने वाला है मैं हर टाइब पर sums कवर कर लोगा इस वीडियो में आज तो लिखा गया है 2x upon mean 2x minus 3 अब इसको सारू कैसे क्या लेगे, यह है divide वाला रोल फॉलो करना रहेगा, इसमें उपर क्या है यहाँ पर 2x है उसमें divide किसका देना है, 2x minus 3 का divide देना है यह तो simple division है, इससे hard भी आता है, तो first रहा जो 2x है उसका 2x में divide देंगे, 2x divide 2x कितना time जाता है, पूरा-पूरा one time जाता है, right न तो यह one item कर लीजिएगा, अब क्या करना आपको one का पूरे के सार into करना है तो one का 2x से into करेंगे 2x, one का 3 से करेंगे minus 3 अब क्या करना है, 2x से 2x कट करना है, तो sin chain करू, यह plus का है तो minus हो जाएगा, यह minus का है तो plus हो जाएगा यह plus minus कट हो गया, अब only क्या बचा 3 बचा लेकिन कौन सा sin वाला plus का 3 अब 2x में divide नहीं जा सकता, क्योंकि आपना x की value नहीं है, अगर x की value आगे होती तो हम divide देते रहते अब क्या बचा देखिए, कैसे लिखना है, one time पूरा पूरा divide जा चुक है, plus क्या बचा, plus 3 बचा उसमें divide देना है divide रहे गया है, तो 2x मेंश 3, इस तरह से आपको लिख देना है, यह होगा हमना solution, अब हम इसका करेंगे integration, शंकल करेंगे, तो कैसे करना है, तो one है individual, तो यहाँ पर x की power आजाएगी, एक x हो जाएगा, right, समझेगा, प्लस, अब यह दे कि upon में, तो इसको log के रुप में, formula के रुप में solve किया रहता, आपको दिएगा सारे integration के, जितने में सो रुप है, तो यह 3 का 3 लिखेगा, और upon का पूरा log करके लिखेगा, log 2x-3, और उसके बाद क्या होता है, कि upon में क्या है, यह a x-b होता, तो x के साथ जो value रहती है न, वो upon में आ जाती है, always log के अंदर, तो यह हो गया solution complete, यहाँ पर close करके c लिख दिए, यह हो गया हमारा sums complete, यह log के type का sums था है, यहाँ पर 3 असे लिखना है, upon का जो लोग करके लिखना है, और a, जो x जो value रहेगे अपर में जाए, यह हो गया solution, complete, देखें, next sum, अब मैं solve कराना है वालो आपको यह के दा, जो first यहाँ पर दिख रहा आपको, यह sum, यहाँ summation में 4 और 1 की value दी गई है, और लिखा गया 3x square minus x plus 5, तो देखें, यह solve question होने वाला है, मैं most of cover करूँगा, जहाँ type के sums जो पूछे जाते हैं exam में, तो यहाँ पर sum दिया गया, summation 4 और 1, 3x square minus x plus 5, और यह dx, तो देखें, अब क्या करना है, इसके अंगर हमा नियर संक्रान तक solve करना है, जब भी a और b की value दी गई होगी, तो इसको solve करते हैं, तो पहले यहाँ रखेंगा, पावर 2 हैं, तो 3 हो जाएगी, आप पॉन में 2 आएगा, प्लस, यहाँ अक्यला 5 है, तो यहाँ पर 5 के साथ 1x क्या हो जाएगा, एड हो जाएगा, solution हमारा complete हो चुका है, कुछ common निकल दा, तो common निकाल लिजी, तो 3 से 3 पुरा cut होता है, तो common निकाल गया, तो only x की 3 बचेगा, यहाँ पर कुछी भी मिल नहीं जा रहे है, same to same, और यह भी same to same रहेगा, यह हमारा solution हो गया, संकलन हो गया, लेकि इसके आगे हमको नियत संकलन करना है, क्योंकि यह आप A और B की value दी रही है, तो उसके आगे solution करेंगे, एक बार 4 रखना है, x की जगह, और एक बार क्या रखना है, तो चलिए, solve क अब बीच में always minus आएगा, कि यह दोनों की बीच का different find out करना रहता है, अब x की जगह रखना है, तो यह 1 की 3 time, minus x की जगह 1 की 2 time, upon में 2, यहाँ पर plus 5, x की जगह 1, अब बस solution करना है, 4 का 3 time करेंगे, तो 64 आएगा, 4 का 2 time करेंगे, तो 16, 16 का 2 से divide भी कर लेता हो, तो 8 minus हम यहाँ का, 1 का 3 time करेंगे, 1, 1 का square 1, और 1 divided 2 है, तो 0.5 आजाएगा, plus 5 का into करेंगे, 1 से 5, absorption करते हैं, इसका complete, उसका complete solution आप देख सकते हो, कितना आ सकता है, 64 plus 20, 84, minus करेंगे, 8, तो आएगा, यहाँ पर, 76 आजाएगा, minus, यहाँ पर, 1 plus 5, 6, 6, 6 minus 0.5, 5.5, और minus करेंगे तो आएगा, 70.5, यह होगा इसका final answer, ओका, यह होगा आपको यह भी सान्वाया होगा, बढ़ते हैं, next sum कियो, और मैं maximum sum कौर करूंगा, इस टेप के sums कूछी जाते हैं, exam में, again, third, second, equal sum solve कर रहे हैं, यहाँ पर summation 1 और 0 तिया गया है, देखिए, बहुत थास sum है, यह x से bracket में 1 minus x का 7 दिया गया, तो देखिए, यह solve की step से किया जाएगा, इस आज की वीडियो में सारे टेप के sums most of cover कर लूएंगे हम, 1 minus x उसका दिया गया 7 time, देखिए, इस टेप में समस को solve करनेगा, थोड़ा different method है, तो आपको यहाँ पर भी x की value assume करना पड़े है, क्योंकि आपर 1 minus x के power दियागा 7, तो यह solution possible नहीं है, तो इसका हमको single x में convert करना पड़ेगा, इसके लिए क्या करना है, x is equal to आपको वही वाला जो दिया गया x साथ value वो आपको assume कर लेनेगा, 1 minus x assume कर लेनेगा, x is equal to, अब बस position change की है, यहाँ पर x है, तो उसकी क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, प्लस x, x की value रखिए 1 minus x, बाहर माइनस था तो यह हो गया प्लस, इसके उपर 7 लिखाना भूलना नहीं है, अभी हमने संक्लान सौल नहीं किया, यह 1 minus x to 7 रह जाएगा, लेकिन यहाँ प्लस का 1 माइस का 1 कट हो जाएगा, यहाँ पर only x रहा गया, x की power 7, अब हम इसको कर सकते हैं, संक्लान इंट्रेशन अब करेंगे, तो क्या करना चीए, बल्ला x की 7 का फूरा bracket के साथ इंट्रेशन करके, अब उपन कर देंगे, तो x का 7 का 1 से इंट्रेशन करेंगे, तो x की 7 ही आएगा, minus to minus, x की 7 का x से करेंगे, तो x की 8, यह हमारा हो गया, एक्तम संचित स्वरूप हो गया, अब हम करेंगे इसका इंट्रेशन संक्लान, तो यह पर 7 का फूरा तो आप जानते हैं, कितना होगा, 1 इंक्रेशन करके 8 हो जाएगा, और अपन में एक P क्या है रगा, 8, minus to minus, x का 8 है, तो कितना हो जाएगा, 9, अपन मे वही 9 पाउर, यह होगा हमारा संक्लान कंप्ले, लेकि उसके आगे नियत संक्ल माना है, A और B की वैल्यू दी गही है, 1 टाइम का रखना है 1, और अधर टाइम का रखना है 0, तो एक बार 1 रखेंगे इसी एक्वेशन में, और एक बार क्या रखेंगे 0, तो 1 रखेंगे 1 की 9 पाउर, अपॉन में 9, और यहां पर क्या रखना भूला आगया, 2 बार 0, तो 0 का 8 अपॉन 8, 0 का 9 अपॉन 9, वैसे पूरा 0 यहाएगा, अंसर इसका 0 का, फिर भी इक बार 9 बार कर लेनेगा, 1 का 8 टाइम करेंगे, 1 ही आएगा, अपॉन में 8, 1 का 9 टाइम 1, अपॉन में 9, और यह पूरा क्या रहेगा, 0 ही आजाएगा, अब इसको सॉलिशन करते है, क्रॉस मुल्टिप्लिकेशन करते है, यह इसी रहेगा, 9 का 1 से इंटो किया, 9, 8 का 1 से किया, 8, और 9 इंटो 8 किया, तो 72, और 9 माइनस 8 करेंगे, तो 1 अपॉन 72, यह होगा हमारा फाइनल अंसर, आ आगे और फिर सम्स लिए गए, आज का उड़े बहुत इंपरेटन होगा, जिसने यह वीडियो समन लिए, उसको पूरा चैप्टर कम्रूट आ जाएगा, F, यह जो 2 मार्क के सम्स होते हैं, उसके इंट दिया गया, सम्मेशन, E की दिया गया, 4X प्लस 5, देखिए, यह कैसा A, B होता है, तो X के साथ जो value लेगी वो अपन में आ जाती है, बस यह होगा, इसका solution complete, और प्लस C करके इसको close कर दिजिए, क्या किया, A, X, प्लस B, तो X के साथ जो value A होती है, वो अपन में आ जाती है, और इसका होगा solution complete, A को सम्स दिया गया, स्री के आगया, 2nd आरा, भू 7 दिया गया, तो प्लस 7 का solution करेंगे, तो आप जानते ही, क्या हो जाएगा, संक्लाइं करके 7X हो जाएगा, राइट ना, अब value 5 राखना, पर कितना राखना है, आपर 2 राखना है, तो X के value 1 time 5 राखेंगे, तो 7 into 5, minus राखेंगा, और एक बार 2 राखेंगे, 7, X के value 2, तो 5 minus यह होगा, 14, तो अपना answer के दाएगा, 21 अमारा answer final बन जाएगा, यह हो गया, sums complete, एक को लास्ट सॉल करता हूँ, यहाँ पर G में दिया गया, एक M-C को टाइप का है, X है, राइट ना, तो देखिए और यहाँ 3 है, और 3 राखेंगे, एक की value 3 राखेंगे, एक की value 3 राख तो देखिए 0 आएगा, अब समझ सकते हैं, लेकिन फिल्ट में आपको दिखा देता हूँ, solve करके, कैसा करना चाहिए, यहाँ पर X दिया गया है, और Summation में 3 3 दिया गया है, राइट ना, तो X का क्या हो जाएगा, X का 2 अपन 2 हो जाएगा, राइट, अब यहाँ 3 हो और 3 तो क्या होगा, 3 का स्क्वेर करेंगे 9 by 2, अगिन 3 का स्क्वेर करेंगे 9 by 2, तो complete क्या हो जाएगा, 0 ही हो जाएगा, यह हो गया, अपना Summs complete, तो आज का वीडियो को यही पर हैं, मैंने हो सगा हो कि Most of Summs complete कर रहा है, जिस टाइप के Summs exam में पूछे जा सके हैं, वो सारे Summs सब्सक्राइब, इसके लाभी कोई क्वेरी रहे जाते हैं, तो मुझे कमेंट बाक्स में बता जाएगा, और कॉन सा वीडियो नेक्स चाहते है, वो मुझे लिखिएगा, और वीडियो को शेयर करना ना भूलेगा, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, थैंक्यू.